ये नेट खेत में फैंचिंग करने के लिए यूज होता है और जानवर नहीं आता है इसलिए फैंचिंग में यूज होता है ये तीन फीट आइट में मिलेगा छे फीट आइट में आता है और इसमें प्राइज कहां से स्टार्ट होता है और एक किलो में से फीट आइट और पस जी नमस्कार दोस्तों एक fresh और new episode पे आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है जी दोस्तों ए बारिश के मौसम में आप सब की सबसे ज़्यादा requirement करें मुझेश भाई को त्रिपाल का व्लोग बनाएं तो दोस्तों आज एक ऐसा ही plot पे आया हूं जहां पे आपको only for wholesale price में है औ और बहुत सारी quantity में और wholesale price में त्रिपाल मिलने वाली और बहुत सारी चीजे भी आपको यहां पे मिलने वाले जैसे कि बीपी रोप नाइलन रोप त्रिपाल कन्वेंट बेल्ट दोरी-दोर्डा केबल वायर होस पाइप ऐसी electronic item ऐसी बहुत सारी item आपको यहां पे मिलने व सर कैसे हो बहुत अच्छा है एक दम बज़े में एक दम बजाए तो आज हमारे व्यूवर के लिए आप क्या नहीं आले क्या है हो जैसे कि आपके प्लोट में कौनसी कौनसी आइटम मिलने वाली है और ज्यादा तर आपका कौनसा बिजनेस है जी सबसे ज्यादा तिरपाल और नेट अभी तिरपाल का सीजन है तो होलसेल में हर तरह की कोलेटी का दिरपाल मिल जाएगा और अपने पास यसे कौनसी कौनसी आइटम हमारे अप्लोट में हर टाइम एवलीबल रहती है तिरपाल रसी नेट और पट्टी कन्वेर बेल्ट केबल वायर और जहांस का यह पीवीसी फ्लेक्स मट्रियल है सबसे ज्यादा भीकने वाला सबसे रेट कम है और सच्था और अच्छा आइटम यह है चारो किनारों पर रसी लगा हुआएगा कड़ी लगा हुआएगा इसका हां इसका रेट ओल सेल में 85 पर केजी है और वजन में अलका रहेगा यह 15 कड़ा आएठारा का साइज है चार किलो इसका वेट होता है एसे डश बैस में कितना वजन हैगा अंदाश से को ए फ्रोक्स दस बैस में अधाई किलो वजन होता है और अपने पास साइज में इतने तक एवलिबल है इसमें 15 x 18, 20 x 30, 20 x 40, 30 x 30, 20 x 37, सब साइज मिलेगा थोटा बड़ा, बड़ा से बड़ा 50 x 50 साइज हमारे पास, मिलेगा, और दुसरा यह आइटम है, ब्लेक कोरियन, यह दो कलर में है, आगे पीछ अलग अलग रहा है, यह त तिकाव में मजबूत अच्छा रहेगा, यह ओल सेल में 90 रुप्य किलो पड़ेगा, और यह भी हमारे पास कॉंटेटी में, हाँ, कॉंटेटी में और हर साइज मिलेगा इसमें, यह तिसरा आइटम है, वाइट कोरिया, यह भी थिकनेश में मोटा तिकाव में अच्छा रह पड़ेगा, यह 90 रुप्य किलो पड़ेगा, दोस्त अब देख सकते हो, कॉलेटी बहुत बैस है, और आपको हर साइज यहां पर हर टाइम एवलिबल होगा, जिरो फिलर एस्वी पी आएगा, इसको कितना भी ताकार लगा के खिसेंग यह पटेगा नहीं, इसा मजबूत है और वजन में एकदम अलका आएगा, हाँ, यह टेक्टर का ओड़ बनाने के लिए है, मीनी टेक्टर, बड़ा टेक्टर का ओड़ बनाने के लिए है। यह इसके साथ पेड़ घिसेगा, तो भी फटता नहीं है, दूप्चCan खराब नहीं होता है, उतना मजबूत रहता ह इसमें प्राइज क्या है यह टेक्टर का उड़ में शार्ट सर रुपिया पीस पांट सर रुपिया से बारा सर रुपिया तक पीस का रेट है यह प्रोटेक्शन दिरपाल है यह सच में उपर डालने के दूप में रखने के लिए बहुत मजबूत है चलता है यह प्लास्टिक है एकदम औजन में हिलका रहता है 15-15 पीट का एक किलो औजन होता है और यह 85 रुपिया पर केजी पड़ेगा और इसमें लंबी से लंबी बड़ी साइज कितने में जाएगा इसमें 15 पीट 20 पीट 25 पीट 30 पीट सोड़ा याता है वो लंबा 500 फीट 200 फीट लंबा रोल रहता है यह उसमें यह वी कॉलेटी का है यह कौन सा गाल से यह अमेरिकन ए पीला कलर का भी आता है यह सब रेंज एक ही रहेगा सब रेट का कम ज्यादा सब अलग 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 क्वालेटी के शाब रहेगा यह पीवी सी कोटेड तीर पाड़ेता है इसको 10-12 साल तक दूप में कुछ खराब नहीं होता है और इसमें प्राइज कहां से स्टार्ट होता सब्साइज मिलेगा है ट्रक के उपर डालने के लिए सबसे ज्यादा अच्छा रहता है तिरपाल जी दोस्तों यह था त्रीपाल का व्लॉग जो व्लॉग शूट करने के लिए थे हम खोड़िया ट्रेडस में तो बद्रेश भाई ने आपको टोटेली इंफ्रमेशन जैसे चोटे साल पत्वी से लेकर हर ट्रीपाल के बारे में आपको इनफ्रमेशन हो गया यह पोस्टर हो गया सभी के आपको इनफ़रोयों व्लॉग तो दोस्तों यह हमारी त्रीपाल वाली इंप्रिमेशन व्लॉग आपको कैसा लेगा हम वीडियो के डिस्क्रेप्षिन में झाल झाल झाल